दिल्ली में जब से Arvind Kejriwal की सरकार बनी है, तब से अदालतों में मुकदमों की बाढ़ सी आ गई है। वजह यह कि अपनी ओछी सियासत और अहंकार के लिए अदालत को मोहरा बनाते रहे, लेकिन अब अदालतों को इस बात का अंदाजा हो गया है कि Kejriwal सरकार का इरादा क्या है। इस वजह से दिल्ली High Court ने स्वास्थ्य मंत्री Saurabh Bhardwaj को फटकार लगाते हुए ये चेतावनी दे डाली कि अगर अपनी हरकतों से वे बाज नहीं आए तो jail भेज दिया जाएगा। High Court ने सौरभ के साथ स्वास्थ्य सचिव एसबी Deepak Kumar को भी सख्त फटकार लगाई। चेतावनी देते हुए कोर्ट ने यहां तक कह दिया कि यदि अवैध पैथोलॉजी लैब्स पर लगाम से संबंधित कोर्ट के आदेश का पालन नहीं किया गया तो उन्हें jail भेज दिया जाएगा। बार एंड बेंच की रिपोर्ट के मुताबिक एक्टिंग चीफ जस्टिस मनमोहन और जस्टिस मनमीत प्रीतम सिंह अरोड़ा की डिवीजन बेंच ने Saurabh Bhardwaj को इस बात के लिए चेतावनी भी दी। आम आदमी पार्टी की सरकार और स्वास्थ्य सचिव या केंद्र सरकार से झगड़े के बीच कोर्ट का इस्तेमाल मोहरे के रूप में न किया जाए। कोर्ट ने कहा कि मंत्री और हेल्थ सेक्रेटरी एकाधिकार स्थापित करने की कोशिश कर रहे हैं, लेकिन अगर उसके आदेशों का उल्लंघन जारी रहा तो इसे बर्दाश्त नहीं किया जाएगा। कोर्ट ने चेतावनी देते हुए कहा कि ऐसा न करें, नहीं तो आप दोनों jail जाएंगे। यदि आम आदमी पार्टी को फायदा होता है तो हमें आप दोनों को jail भेजने में कोई संकोच नहीं होगा। कोर्ट ने कहा कि दोनों Bhardwaj और कुमार सरकारी सेवक हैं जो अपना ईगो नहीं छोड़ सकते। सामाजिक कार्यकर्ता बेजुन कुमार की ओर से दायर जनहित याचिका पर सुनवाई करते हुए कोर्ट ने दोनों को जमकर फटकार लगाई। सामाजिक कार्यकर्ता ने इस जनहित याचिका के जरिए इस राजधानी में बिना क्वालिफाइड टेक्नीशियन के चल रहे अवैध पैथोलॉजी लैब्स और डायग्नोस्टिक लैब्स पर रोक लगाने की मांग की थी। Saurabh Bhardwaj कोर्ट में मौजूद थे। सुनवाई के बीच एक वक्त ऐसा आया जब कोर्ट ने Bhardwaj से नाराजगी जाहिर की। एक्टिंग चीफ जस्टिस मनमोहन ने कहा कि आप सोचते हैं कि हम कठपुतली हैं और आप हमारा इस्तेमाल करेंगे। आप चेस का गेम खेल रहे हैं और सोचते हैं कि हम आपकी रणनीति में मदद करेंगे। मैंने आपको सावधान रहने को कहा था। हम एक पीआईएल देख रहे हैं और आप कह रहे हैं कि आप हमें ड्राफ्ट बिल देंगे और हमें इसे केंद्र को भेज देना चाहिए। हम राजनेता नहीं हैं, लेकिन हम जानते हैं कि राजनेता कैसे सोचते हैं। कोर्ट ने फरवरी में एक ईमेल देखने के बाद Bhardwaj और कुमार को उनके समक्ष उपस्थित होने के लिए कहा था, जिसमें कहा गया था कि दिल्ली स्वास्थ्य प्रतिष्ठान पंजीकरण और विनियमन विधेयक पर चर्चा के दौरान मंत्री को लूप में नहीं रखा गया था। सुनवाई के दौरान कहा गया कि हमें परेशान करने वाली बात यह है, याचिकाकर्ता एक आम आदमी की दुर्दशा को उजागर कर रहा है। वे हमें बता रहा है कि सभी प्रकार की लैब रिपोर्ट तैयार की जा रही है जो सच और सही नहीं है। आम आदमी पीड़ित है, लेकिन ये आपका खेल है। आप दोनों के बीच विभिन्न गुटों का जो खेल चल रहा है अदालत के लिए स्वीकार्य नहीं है। कार्यवाहक मुख्य न्यायाधीश मनमोहन और न्यायमूर्ति मनमीत पीएस अरोड़ा की पीठ ने कहा कि आपको व्यवहारिक होना होगा और यह भी सुनिश्चित करना होगा कि इन दोनों के बीच की लड़ाई से दलालों को फायदा न हो। पीठ ने कहा, यदि मंत्री और सचिव मुद्दों को संभालने में असमर्थ हैं और झगड़ते रहते हैं तो कोर्ट किसी तीसरे पक्ष की चीजों को संभालने के लिए कहेगी या क्या करना है इसके बारे में आदेश पारित करेगी। हमारे साथ ऐसा मत करो, नहीं तो तुम दोनों jail जाओगे। तुम दोनों बड़ा अहंकार नहीं कर सकते, तुम दोनों नौकर हो।
Bureau report, News of India.